आपके साथ सुमन पाल। बॉलीवुड की खबरों की शुरुआत करते हैं। जैसे कि देश भर में Durga Puja की शुरुआत हो चुकी है और कोरोना महामारी की वजह से इस साल भी सार्वजनिक स्थलों पर लोगों की भीड़ नहीं जुट पा सकेगी। आपको बता दें कि बॉलीवुड के सितारे rani mukerji और kajol का रविवार भी इस उत्सव को धूमधाम से सेलिब्रेट करता है और नॉर्थ बॉम्बे सार्वजनिक Durga Puja में उत्सव में शामिल होते ही हालांकि वो इस साल भी उत्सव में शामिल नहीं हो सकेंगे। साल 2020 में भी यहाँ Durga Puja आयोजित नहीं की गई थी। यह लगातार दूसरा साल है और जब Durga Puja का आयोजन नहीं किया जाएगा। इस साल नॉर्थ बॉम्बे सार्वजनिक Durga Puja समिति के सदस्यों ने लाइव स्ट्रीमिंग कराने का फैसला किया है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को कोरोना महामारी की चपेट में आने से रोकना है। समिति ने फैसला किया है कि उस साल कोविड-19 नियमों का उल्लंघन करते हुए पूजा आयोजित की जाएगी। इसके साथ साथ श्रद्धालुओं की भारी भीड़ भी जो है वो देखने को मिल सकती है। अब इस साल भी सेलिब्रेशन वर्चुअल ही होगा। हर साल तनुजा, उनकी बेटियां kajol और तनीषा, rani mukerji और फिल्म निर्माता अयान मुखर्जी के साथ उत्सव में शामिल होती हैं। सेलिब्रेशन की इनकी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पर भी लगातार वायरल ही होती है। हालांकि पिछले साल कोविड के वजह से ये कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया था। इस साल पूजा पंडाल में ज्यादा लोगों को अनुमति नहीं दी गई है क्योंकि हमें सुरक्षा को लेकर भी ध्यान रखना है। बता दें कि Durga Puja बंगाली समुदाय के बड़े त्योहारों में से एक है। इस त्योहार में देवी दुर्गा और उनके 9 रूपों की पूजा की जाती है जो आज देश भर में की जा रही है। बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान से जुड़े क्रूज ड्रग्स केस आज 8 लोगों को अदालत में पेश होना है। बता दें कि आज कोर्ट इस मामले में तय करेगा कि आर्यन खान समेत इन लोगों को बेल मिलेगी या फिर नहीं। कॉर्डेलिया क्रूज पर कथित रेव पार्टी मामले में गिरफ्तार किए गए सुपरस्टार शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को एक दिन की कस्टडी खत्म होने के बाद सोमवार को फिर से कोर्ट में पेश किया गया था, जहां से उसे 7 अक्टूबर तक एनसीबी की हिरासत में भेज दिया गया था। इसके बाद कोर्ट आज तय करेगा कि उन्हें रिहा किया जाएगा या फिर एक बार फिर से उनकी कस्टडी बढ़ाई जाएगी। ड्रग्स केस में फंसे अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान 7 अक्टूबर तक आपको बता दें कि एनसीबी की कस्टडी में है और उनके वकील सतीश मानशिंदे जल्द से जल्द आर्यन के जमानत दिलाने की कोशिश में लगे हुए हैं। आज इस मामले की फिर से सुनवाई है और ऐसे में सवाल उठता है कि क्या वो आर्यन को जमानत दिलवा पाएंगे या फिर नहीं। एनसीबी ने कोर्ट के सामने दलीलें दी कि आर्यन खान की व्हाट्सएप चैट से खुलासा हुआ है कि वो विदेशी ड्रग्स पेडलर में के संपर्क में भी रहे हैं। एनसीबी ने कोर्ट को बताया कि अमेरिका की दक्षिण कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान भी ड्रग्स का सेवन किया करते थे, इसलिए ड्रग्स मामले की जांच अंतर्राष्ट्रीय एंगल से भी किए जाने की जरूरत है। आखिर में अदालत ने आर्यन खान और अन्य 7 आरोपियों को 7 अक्टूबर तक एनसीबी की हिरासत में भेज दिया था। बिग बॉस के घर में रहना उतना आसान भी नहीं, आए दिन नए गेम्स और चुनौतियां देखने को मिल ही जाती हैं। हाल ही में जय भानुशाली के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। जय, आपको बता दें कि बिग बॉस के घर में अपनी बेटी की ड्रेस को लेकर गए हुए थे और जिससे वो रात में खुद से लगाकर सोते हुए दिखाई दिए, लेकिन अब उनको इस ड्रेस का त्याग करना पड़ा। इस दौरान जय काफी इमोशनल होते हुए भी दिखाई दिए। दरअसल बिग बॉस ने सभी कंटेस्टेंट्स का फरमान सुनाया था कि वो अपने साथ सिर्फ जरूरी सामान ही रखें, काफी सामान ना स्टोर में बुक करें, जिसके बाद जय को तारा की ड्रेस को स्टोर बॉक्स में रखना पड़ा। इस दौरान जय की आंखों में आंसू भी आ गए। आपको बता दें कि जय ने कहा कि इस ड्रेस को इसलिए लाए थे ताकि वो इसे लेकर रात में सो सके। जय ने बिग बॉस से बात करते हुए कहा कि उन्होंने ऐसे इसलिए किया है ताकि घर के बाकी सदस्यों को उनकी वजह से सजा नाम सामना ना करना पड़े। उन्होंने बिग बॉस से अपील भी की कि ड्रेस को संभाल कर रखा जाए, हो सके तो इसे उन्हें जल्द से जल्द वापस भी कर दिया जाए। जय इस बार बिग बॉस के घर में आने वाले सबसे महंगे कंटेस्टेंट्स हैं। आपको बता दें कि पिछले दिनों उनकी पत्नी माही विज ने भी बेटी तारा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया था, जिसमें तारा घर में अपने पिता को ढूंढते हुए दिखाई दे रही थी। तारा अपने पापा को आवाज लगाती है, लेकिन जब माही उसे कहती है कि वो नहीं है तो तारा अपनी प्यारी सी आवाज में कहती है कि उन्हें पापा चाहिए। बहरहाल अभी तो बिग बॉस की शुरुआत है और इस घर में स्वाइप करने के लिए कंटेस्टेंट्स को अपने इमोशनल चीजों का भी बलिदान देना ही पड़ता है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जो यहाँ पे कंटेस्टेंट हैं उनको लगातार चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा।